आदनिये कैप्टिन साहब अमरिंदर सिंगी और आदनिये डिंडसा साहब के बीच में एक लंबी वारता और बैटक संपन हुई है इनों पार्टियां साथ मिलकर के चुनाव लड़ेंगे एक मैनिफेस्टो जाइंट मैनिफेस्टो इन तीनों दलों का इस अगटबंदन का बनेगा जो हमारे लिए आने वाले चुनाव में चुनाव का आधार होगा आधनिये ग्रहमंत्री मन्निये अमिच्या जी आधनिये कैप्टिन साब अमरिंदर सिंग जी और आधनिये दिंटसा साब के बीच में एक लंबी वारता और बैटक संपन हुई है और बैटक के बाद में आज इस बात की आधिकारिक घोशना हम सब लोग मिलकर के कर रहे है कि तीनों पार्टियां साथ मिलकर के चुनाव लड़ेंगे सीटों के बटवारे को लेकर के संख्या को लेकर के और कौन सीट कौन सीट पार्टि लड़ेगी इसको लेकर के तीनों ही दलों के दो-दो प्रतिनितियों के कमेटी बनाई जाएगी आज नाम तै किये जाएंगे और आने वाले एक दो दिन के बाद में उसकी बैठक होगी और बैठक में इन सारे विशियों पर विचार करने के साथ साथ में पंजाब से जुडेवे विशे, सिखों से जुडेवे विशे, कुर्षी से जुडेवे विशे और पंजाब में जो बहुत बड़ा तबका है उबी सी उन सब से जुड़ेवे विशे इन सब विशियों को के उपर व्यापक चर्चा करने के बाद में एक मैनिफेस्टो जाइंट मैनिफेस्टो इन तीनों दलों का इस सगटबंदन का बनेगा जो हमारे लिए आने वाले चुनाव में चुनाव का आधार होगा पंजाब को भविशे में किस तरह से जो उसके खुशाली का अतीत है उस अतीत को लोटा करके पंजाब को नया पंजाब किस तरह से बनाय जा सकता है इसके लिए ये गटबंदन मिल करके काम करेगा